नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। खबर सिंगरौली जिले से, जहां स्कूल में मध्यान्ह भोजन बच्चों के टायलेट रूम में बनाया जा रहा है। क्या आप सोच सकते हैं कि आप टॉयलेट में पकाया गया खाना खा सकेंगे? नहीं ना। फिर सिंगरौली जिले के सरकारी स्कूल के बच्चे वो खाना कैसे खा रहे हैं? सरकार की सारी योजनाएं जमीनी स्तर पर फेल हो चुकी हैं। सीएम राइजिंग स्कूल बनाने वाली सरकार के सरकारी स्कूलों में बच्चों के साथ ऐसा व्यवहार अशोभनीय है। क्या इस पर शिवराज सिंह कोई फैसला कर पाएंगे? क्यों सिंगरौली के अधिकारी और कर्मचारी कैमरे के सामने नहीं आ रहे? सोचिए, जब बच्चों के टॉयलेट में खाना बन रहा होगा तो बच्चे टॉयलेट के लिए जाहिर सी बात है कि बाहर या खुले में जाकर ही टॉयलेट करेंगे। ऐसे में शिवराज सिंह के अधिकारी और कर्मचारी खुद नरेंद्र मोदी के खुले में शौच मुक्त भारत पर सेंध लगाते दिख रहे हैं। देखिए ये रिपोर्ट। सिंगरौली जिले के देवसर विकासखंड के बंधा गांव में संचालित शासकीय प्राथमिक सैटेलाइट विद्यालय, जहां बच्चों को मिलने वाला मिड डे मील शौचालय में पकाया जा रहा है और इस बात की खबर अधिकारियों को है ही नहीं। बताते चलें कि मिड डे मील को लेकर जिले में लगातार स्व सहायता समूह संचालकों के द्वारा गड़बड़ी की जा रही है। बार बार शिकायत मिलने के बाद भी अधिकारी कर्मचारी आंख में काला चश्मा लगाकर बैठे हुए हैं। लिहाजा स्व सहायता समूह संचालकों का मनोबल इतना बढ़ा है कि मिड डे मील को लेकर लगातार अनियमितताएं बरती जा रही हैं। ताजा मामला देवसर विकासखंड के बंधा गांव में संचालित शासकीय प्राथमिक सैटेलाइट विद्यालय का है, जहां बच्चों को दिया जाने वाला मिड डे मील किचन की जगह शौचालय में पकाया जा रहा है। दो मामले पर जिला पंचायत सीईओ साकेत मालवीय और जनपद सीईओ देवसर से बात की गई तो उनके द्वारा मामला दिखाए जाने की बात कही गई, लेकिन कैमरे के सामने आने से दोनों अधिकारी बचते हुए नजर आए। बच्चों के लिए बनने वाला मध्यान्ह भोजन यदि शौचालय में बनाया जा रहा है तो सवाल यह खड़ा होता है कि फिर बच्चे शौच के लिए कहाँ जाएंगे या बच्चे शौच के लिए बाहर मैदान का प्रयोग करते हैं। तो निश्चित ही देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा चलाई जाने वाली स्वच्छता अभियान को भी जिले के अधिकारी पतीला लगाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर सिंगरौली से, जहां बरगवां रेंज के गिधेर गांव में पांच फीट लंबा मगरमच्छ घुस गया।
धान की खेती में मगरमच्छ देख किसानों के होश उड़ गए और किसान खेत छोड़कर भाग खड़े हुए। धीरे धीरे मगरमच्छ गांव में घुसने की खबर फैलते ही दहशत का माहौल हो गया। मगरमच्छ को देखने ग्रामीणों की भीड़ भी जमा हो गई। इधर मगरमच्छ घुसने की खबर पर डीएफओ सिंगरौली के निर्देश पर फॉरेस्ट टीम मौके पर भेजी। साथ ही सोन घड़ियाल अभ्यारण्य की टीम को भी रेस्क्यू के लिए बुलाया गया। 100 किलोमीटर दूर बगदरा इलाके से टीम पहुंची और 6 घंटों की मशक्कत के बाद मगरमच्छ को पकड़ा गया और उसे कैद कर सोन नदी में छोड़ दिया गया, जिससे गांव वालों ने राहत की सांस ली। गौरतलब है कि बगदरा और अमिलिया इलाके में सोन घड़ियाल अभ्यारण्य रिजर्व एरिया है, जहां घड़ियाल पालन पोषण केंद्र है, जिससे आए दिन घड़ियाल और मगरमच्छ गांव में भी घुस आते हैं। बात कर लेते हैं सिंगरौली की अगली खबर की, तो प्रबंधन ने मोरवा थाना क्षेत्र के गोरबी चौकी में अवैध रूप से कब्जा किए हुए बासठ मकानों को जिला प्रशासन की मौजूदगी में आज ध्वस्त कराया गया है, जिससे इन मकानों में रहने वाले लोग बेघर हो गए हैं। वहीं अधिकारियों का कहना है कि मकान जर्जर स्थिति में थी, जिसको लेकर एनसीएल प्रबंधन के द्वारा कई बार रहवासियों को नोटिस दिया गया था, जिसके बाद यह कार्रवाई की गई है। जानकारी के मुताबिक गोरबी चौकी क्षेत्र में अवैध रूप से कब्जा किए हुए एनसीएल के बासठ मकानों पर जिला प्रशासन के निर्देश पर आज मकानों को खाली कराए जाने की कार्रवाई की गई है, जहां करीब बासठ मकानों को जिला प्रशासन की मौजूदगी में ध्वस्त कराया गया। इससे पहले एनसीएल प्रबंधन के द्वारा वहां के रहवासियों को कई बार नोटिस भी दी गई थी कि आप मकान को खाली करके अपने सुरक्षित जगह पर चले जाएं, लेकिन रहवासियों ने इसे गंभीरता से नहीं लिया और आज जिला प्रशासन व एनसीआर प्रबंधन की संयुक्त टीम ने मौके पर पहुंचकर सभी अवैध रूप से कब्जा किए हुए मकानों को खाली कराए जाने की कार्रवाई की है। मकानों को खाली कराए जाने के दौरान करीब एक दर्जन से अधिक जेसीबी मशीन, भारी संख्या में पुलिस के अधिकारी, कर्मचारी एवं राजस्व अमले की टीम मौजूद रही। सिंगरौली से पुष्पलेश द्विवेदी की रिपोर्ट।